नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आपने कभी इस जड़ी बूटी को देखा है या इसका नाम आपने सुना है? दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसका नाम है शकाकुल मिश्री। तो शकाकुल मिश्री जो है ये किन बीमारियों के काम में आती है और इसका उपयोग कैसे किया जाए, आज अपनी इस वीडियो में इसी बात पर हम चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, ये जो शकाकुल मिश्री है, ये माताओं के लिए रामबाण है। शकाकुल मिश्री स्तनपान कराने वाली महिलाओं में बनेगा दूध, बढ़ेगी इम्यूनिटी, वजन घटेगा और कब्ज से भी ये राहत दिलाता है। बिल्कुल गाजर जैसी ये मिश्री है दोस्तों। शकाकुल मिश्री स्वाद में गाजर की तरह मीठा और पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसके पौधे की उम्र दो साल की होती है और यह दो से तीन फीट ऊंचा और कांटेदार होता है। शकाकुल मिश्री को गाजर की तरह प्राचीन काल से सब्जी के रूप में खाया जाता रहा है। दोस्तों, गाजर से मिलता जुलता शकाकुल का फल अफगानिस्तान में पाया जाता है। हालांकि भारत में इसकी पैदावार कम है। यूनानी चिकित्सा पद्धति में बीमारियों के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल होता है। आज हम जो है आपको शकाकुल मिश्री के फ़ायदों के बारे में बताएंगे। शकाकुल मिश्री न्यूट्रिशन से भरपूर है। शकाकुल मिश्री औषधीय गुणों से भरपूर है। इसमें फाइबर, पोटेशियम, विटामिन और मिनरल्स होते हैं। इसे कई तरह से खाया जाता है, जिससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है। दोस्तों, कब्ज से परेशान हैं तो शकाकुल मिश्री खाएं, मिलेगी फौरन राहत। आजकल की खराब लाइफस्टाइल की वजह से लोगों में कब्ज की समस्या आम है। जंक फूड की वजह से बॉडी एक्टिव नहीं रहती, इससे व्यक्ति में कब्ज की शिकायत रहती है। इससे परेशान लोग शकाकुल मिश्री खा सकते हैं। आपको बता दें कि शकाकुल मिश्री में घुलनशील और अघुलनशील दोनों तरह के फाइबर होते हैं। ये फाइबर कब्ज से जल्दी राहत दिलाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है। शकाकुल से दमकेगी आपकी त्वचा। महिला हो या पुरुष, स्किन प्रॉब्लम में शकाकुल फ़ायदेमंद है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है जो स्किन के लिए ज़रूरी माना जाता है। सिर्फ स्किन नहीं बल्कि पूरी सेहत के लिए इसे फ़ायदेमंद माना गया है। लेकिन शकाकुल मिश्री के तने और पत्तों से अपनी त्वचा को बचाएं, इससे त्वचा पर दाने आ सकते हैं। बीमारियों से लड़ने के लिए शरीर को बनाएगा मजबूत।
शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता का मजबूत होना ज़रूरी है। मजबूत इम्यूनिटी बीमारियों से लड़ने में शरीर की मदद करती है। shakakulmishri विटामिन से भरपूर है। इससे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाई जा सकती है। यह वायरस और बैक्टीरिया से भी हमारा बचाव करता है। दोस्तों, पोषक तत्वों से भरपूर shakakulmishri का उपयोग इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए किया जाता है। कम वजन से परेशान लोग भी इसे खा सकते हैं। बस इतना ध्यान रहे कि इसके साथ फल और हरी सब्जियां भी खाना ज़रूरी है। सांस की समस्याओं में लाभकारी है। shakakulmishri से श्वसन तंत्र मजबूत बनता है। इसके इस्तेमाल से सांस की बीमारियों से बचाव किया जा सकता है। हालांकि डॉक्टर की सलाह पर ही इसका उपयोग करें। वजन घटाने में मददगार है। शकाकुल वजन घटाने में भी मददगार होता है। shakakulmishri में फाइबर की मात्रा अधिक होती है। इसे खाने के बाद भूख कम लगती है, जिससे वजन घटाने में मदद मिलती है। जब भी वजन कम करने के लिए इसे खाएं, हेल्दी डाइट टिप्स ज़रूर फॉलो करें। पुरुषों की समस्याएं दूर कर सकती है। shakakulmishri को पुरुषों के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है। शीघ्र पतन से निपटने और सेक्सुअल हेल्थ को बेहतर बनाने में इसका इस्तेमाल होता है। पुरुष खुद को ऊर्जावान और स्वस्थ रखने के लिए डॉक्टर की सलाह पर इसे ले सकते हैं। रक्तपान कराने वाली महिलाओं के लिए रामबाण। मां बनने के बाद कई महिलाओं में दूध नहीं बनता है। बच्चे को पर्याप्त दूध मिले, इसके लिए महिलाओं को अपनी डाइट में shakakulmishri शामिल करना चाहिए। shakakulmishri से अच्छी मात्रा में ब्रेस्ट मिल्क बनता है। शरीर में रेड ब्लड सेल का निर्माण करता है। Red blood cell bone marrow के अंदर बनती है, जिसमें हीमोग्लोबिन नाम का प्रोटीन होता है। यही प्रोटीन ऑक्सीजन और पोषण को दूसरे अंगों तक ले जाता है। Anaemia, blood loss, blood cancer, bone marrow disorder, दिल और फेफड़ों की बीमारी के कारण शरीर में रेड ब्लड सेल्स बनना बंद हो जाते हैं। Iron, vitamin B nine, vitamin B twelve की कमी से भी रेड ब्लड सेल्स का काउंट कम हो जाता है। इसलिए लाल रक्त कोशिका बढ़ाने के लिए shakakulmishri का इस्तेमाल करना चाहिए। वायरस से बचाए। shakakulmishri में विटामिन और पोटेशियम अच्छी मात्रा में होता है, इसलिए इसका इस्तेमाल ज़्यादातर दवा के रूप में ही किया जाता है। shakakulmishri में एंटीऑक्सीडेंट और घुलनशील और अघुलनशील दोनों तरह के फाइबर भी होते हैं। टीबी की बीमारी में डॉक्टर की सलाह पर इसे खा सकते हैं आप। अगर किसी को टीबी या सांस की समस्या है तो उसे shakakulmishri खानी चाहिए, लेकिन डॉक्टर की सलाह के अनुसार। अब बात आती है कि shakakulmishri को खाया कैसे जाए। shakakulmishri का इस्तेमाल स्वीटनर के रूप में कर सकते हैं। गाजर की तरह सब्जी बनाई जा सकती है। shakakulmishri का सूप भी बनाया जाता है। इसे स्टीम्ड, भून कर और तल कर भी खाया जा सकता है। तो दोस्तों, आपने देखा कि एक जो है गाजर जैसा दिखने वाला एक ऐसा पौधा जिसकी जो जड़ें हैं कितनी लाभदायक हैं और कितनी बीमारियों में कारगर हैं। तो अगर आपको कहीं पर shakakulmishri प्राप्त हो जाती है, अगर नहीं भी मिलती है तो ऑनलाइन आप इसे बुक कर सकते हैं। ऑनलाइन यह जो है उपलब्ध है और आपको shakakulmishri प्राप्त हो जाएगी। आप इसे पाउडर बनाकर रख सकते हैं, आप इसे सूप बना करके जो है पी सकते हैं, आप इसे काढ़ा बना करके पी सकते हैं, आप इसे जो है चूरन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा भी मतलब आपको उचित लगे आप इसका उचित उपयोग कीजिए और अपने आप को स्वस्थ रखिए। तो आशा करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।